Welcome to Tez Education. आज इस वीडियो में हम पुलिस परीक्षा के लिए पर्यटन टॉपिक का भाग चार देखेंगे। ऐसे प्रश्न हमने MPGK के लिए रखे हैं भाई, जिस तरह के प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। जी हाँ, सौ प्रतिशत यही प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे, इसलिए अंत तक वीडियो जरूर देखिएगा। पेपर से पहले सबसे पहला प्रश्न, पूरे सिलेक्टेड प्रश्न हमने ले रखे हैं। प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के किस किले का जौहर कुंड प्रसिद्ध है? तब हमें इसे याद रखना, जिस जिले का जौहर कुंड है प्रसिद्ध है भाई, वह किला है भाई कौन सा? चंदेरी का किला। जी हाँ, चंदेरी के किले का जौहर कुंड प्रसिद्ध है, इतना आप याद रखें। ठीक है भाई, अब चंदेरी कहाँ पर पड़ता है? चंदेरी पड़ता है भाई आपका अशोक नगर में। कहाँ पर? अशोक नगर में है भाई चंदेरी। ठीक है भाई, अगला प्रश्न बनता है कि पृथ्वीराज चौहान के द्वारा निर्मित मंदिर निम्नलिखित में से कौन सा है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। और यह प्रश्न देखिएगा भाई पटवारी परीक्षा में आया हुआ है। तो पृथ्वीराज चौहान के द्वारा निर्मित जो मंदिर है वह है वनखंडेश्वर मंदिर। कौन सा है भाई? वनखंडेश्वर मंदिर पृथ्वीराज चौहान के द्वारा निर्मित मंदिर है। और वनखंडेश्वर मंदिर कहाँ पर है भाई? यह भिंड जिले में है। कहाँ पर है? भिंड जिले में है भाई वनखंडेश्वर मंदिर, जो कि भगवान शिव को समर्पित है। ठीक है भाई, वनखंडेश्वर मंदिर। प्रश्न बनता है कि पुरास्थल नवदा टोली कहाँ पर स्थित है भाई? तब हमेशा याद रखें कि पुरास्थल नवदा टोली जो है, यह देखिए व्यापम ने 2016 में पूछा है। इसका सही जवाब है कि पुरास्थल नवदा टोली जो है भाई खरगोन में है। ठीक है भाई, अगला प्रश्न है कि धनुषधारी मंदिर कहाँ पर स्थित है? वेरी वेरी मोस्ट है, बताइएगा धनुषधारी मंदिर। तो आप याद रखें धनुषधारी मंदिर भाई अलीपुरा में है। कहाँ पर है? अलीपुरा, जो कि छतरपुर में है। कहाँ पर है भाई? छतरपुर अलीपुरा में धनुषधारी मंदिर है। नेक्स्ट प्रश्न है, गिन्नौरगढ़ का किला किस नगर के पास स्थित है? आप हमेशा याद रखें कि जो गिन्नौरगढ़ का किला है भाई यह भोपाल के पास स्थित है। कहाँ पर? भोपाल के पास स्थित है ये। और ये है कहाँ पर? गिन्नौरगढ़ का किला भाई रायसेन में है। तो भोपाल के पास ही तो है ना भाई रायसेन। तो देखो प्रश्न सीधे नहीं पूछा, रायसेन विकल्प ही नहीं दिया, ये पूछा कौन से नगर के पास है, है कि नहीं? तो यहाँ पर प्रश्न को घुमा दिया भाई। तो ये भी आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है, गिन्नौरगढ़ का किला है रायसेन में, तो इनमें से भी भोपाल के नज़दीक पड़ेगा रायसेन। प्रश्न बनता है राजा अमन का महल किस किले में है? तो आप हमेशा याद रखना कि रोज जो राजा अमन का महल है ना भाई, यह अजयगढ़ में है। ठीक है भाई, राजा अमन का महल कहाँ पर है? अजयगढ़ में है, इतना आप याद रखिएगा। आगे बढ़ता हूँ अगले प्रश्न की ओर। डायनासोर के अश्मीभूत अंडे पाए गए हैं भाई कहाँ पर? बताइए कौन से जिले में डायनासोर के अश्मीभूत अंडे पाए गए हैं? तो इसका सही जवाब है डायनासोर के अश्मीभूत अंडे भाई धार जिले में पाए गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि चंबल की घाटी में अटेर दुर्ग, जी हाँ चंबल की घाटी में अटेर दुर्ग किसके द्वारा निर्मित किया गया?
वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप हमेशा याद रखें कि चंबल की घाटी में जो अटेर दुर्ग है भाई, जो अटेर दुर्ग है यह किसके द्वारा निर्मित किया गया? तो इसका सही जवाब है कि यह भाई भदौरियाओं के द्वारा निर्मित किया गया है भाई अटेर दुर्ग, इतना आप याद रखें, ठीक है भाई। और अटेर का दुर्ग है कहाँ पर? तो अटेर का जो दुर्ग है भाई, अटेर का जो किला है वो कहाँ? चंबल घाटी में है। और फिर जिला अगर मैं आपसे पूछूँ तो भाई आप मुझे कमेंट करके बताएं कि अटेर का किला भाई कौन से जिले, बहुत आसान है, मैं कई बार आपको बता चुका हूँ। चलिए प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के किस जिले में भाई बत्तीसी बावड़ी स्थित है? तो आप हमेशा याद रखें कि जो बत्तीसी बावड़ी है ना भाई, यह अशोकनगर चंदेरी में स्थित है भाई, बत्तीसी बावड़ी। प्रश्न बनता है कि मध्य प्रदेश के बरेला में किसकी समाधि है? तो आप याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश के बरेला में समाधि है रानी दुर्गावती की। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि होशंग शाह का मकबरा क्यों प्रसिद्ध है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप हमें याद रखें कि होशंग शाह का जो मकबरा है ना भाई, ये क्यों प्रसिद्ध है? क्योंकि भैया संगमरमर से बनी पहली इमारत के लिए जाना जाता है। होशंग शाह का मकबरा संगमरमर से बनी पहली इमारत है भाई। प्रश्न है कि बघेलन महल कहाँ पर स्थित है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप हमें याद रखिएगा कि जो बघेलन महल है ना भाई, ये कहाँ पर है? तो आप याद रखें बघेलन महल मंडला में है। कहाँ पर है? मंडला में बघेलन महल है। और इस बघेलन महल का निर्माण किसने कराया भाई? राजा हृदय शाह ने। किसने? राजा हृदय शाह ने जो है बघेलन महल का निर्माण कराया था। प्रश्न है कि इंद्रगढ़ पुरास्थल किस जिले में स्थित है? बताइए, इंद्रगढ़ पुरास्थल किस जिले में स्थित है? तो आप हमेशा याद रखें कि जो इंद्रगढ़ पुरास्थल है भाई, ये कहाँ पर है हमारा? ये मंदसौर में है इंद्रगढ़ पुरास्थल। प्रश्न बनता है कि निम्न स्थलों में बंदर कुंज कहाँ पर स्थित है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप हमेशा याद रखिएगा कि जो बंदर कुंज है भाई, यह जबलपुर में स्थित है। कहाँ पर? बंदर कुंज जबलपुर में स्थित है बंदर कुंज। नेक्स्ट प्रश्न है कि बाबा साहबुद्दीन की मज़ार कहाँ पर स्थित है? तब हमें याद रखें कि बाबा साहबुद्दीन की जो मज़ार है भाई, यह नीमच में स्थित है। कहाँ पर है भाई? नीमच में ये स्थित है। प्रश्न है कि रूपमती मंडप कहाँ पर स्थित है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप हमें इसे याद रखिएगा कि रानी रूपमती मंडप भाई मांडू में स्थित है, रानी रूपमती मंडप। प्रश्न बनता है कि कोसक का महल कहाँ पर स्थित है? बताइए, कोसक का महल कहाँ पर स्थित है? अति अति महत्वपूर्ण, तो आप हमें इसे याद रखें कि कोसक का महल भाई कहाँ पर है? कोसक का महल चंदेरी में है। कहाँ पर है? कोसक का महल चंदेरी में है। प्रश्न है कि दिल्ली गेट कहाँ पर स्थित है? क्या है? दिल्ली गेट कहाँ पर स्थित है? अति अति महत्वपूर्ण है, तो आप हमें इसे याद रखिएगा कि जो दिल्ली गेट है ना भाई, ये कहाँ पर है? दिल्ली गेट मांडू में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है कि कजलीगढ़ किला किस जिले में स्थित है भाई? कजलीगढ़ का किला वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो आप हमें इसे याद रखिएगा कि जो कजलीगढ़ का किला है भाई, यह इंदौर में स्थित है। कहाँ पर है कजलीगढ़ किला? यह इंदौर में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है कि राहतगढ़ का किला कहाँ पर स्थित है?
बताइएगा कहाँ पर है राहतगढ़ का किला? तो याद रखें राहतगढ़ का किला है भाई सागर में। कहाँ पर है राहतगढ़ का किला? राहतगढ़ का किला है सागर में। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि मध्य प्रदेश के किस जिले में सतखंडा महल स्थित है? बताइए किस जिले में सतखंडा महल स्थित है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप हमें इसे याद रखिएगा कि जो सतखंडा महल है ना भाई, ये कहाँ पर है? ये दतिया में है भाई सतखंडा महल। प्रश्न बनता है कालिया देह महल कहाँ पर स्थित है? तो आप हमें इसे याद रखें कि जो कालिया देह महल है भाई, ये हमारा उज्जैन में मौजूद है भाई। कालिया देह महल कहाँ पर है? कालिया देह महल उज्जैन में स्थित है। प्रश्न बनता है कि माधवगढ़ किला मध्य प्रदेश के किस जिले में है? माधवगढ़ किला किस जिले में है? तो आप हमेशा याद रखें कि माधवगढ़ का किला जो है ये भाई सतना में है। कहाँ पर है माधवगढ़ का किला? सतना में है। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि आधे गांव का किला कहाँ पर स्थित है? तो आप हमेशा याद रखें कि आधे गांव का जो किला है भाई ये हमारा सिवनी में है। कहाँ पर है आधे गांव का किला? सिवनी में। प्रश्न बनता है कि भिंड का अटेर किला किस नदी के किनारे स्थित है? तो आप हमेशा याद रखें भिंड का जो अटेर किला है भाई यह हमारा चंबल नदी के किनारे है। प्रश्न बन चलिए तो इस वीडियो के सभी अति महत्वपूर्ण प्रश्न समाप्त होते हैं। इसी तरह टॉपिक वाइज संपूर्ण एमपीजी के आपको हम कवर करा रहे हैं, तो प्लेलिस्ट में जाकर आप सभी वीडियो जरूर देखिएगा।